बहुत बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. इस वक्त हम राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर जयप्रकाश सिंह इनके साथ बैठे हैं, जो कि बसपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है। और आप जैसे देख रहे होंगे कि काफ़ी युवा है अभी। जैसे कि देखा जाता है किसी भी पार्टी के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को तो हम अमूमन मानते हैं कि बहुत वयोवृद्ध हो गए, लेकिन इस वक्त आप एक यु, युवा चेहरा इस वक्त देख रहे हैं। जयप्रकाश सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, ये मौका आपको मिला राष्ट्रीय उपाध्यक्ष होने का, इस मौके के बारे में आप क्या कहेंगे? बहन मायावती जी ने आप पे विश्वास रखकर ये मौका दिया।
धन्यवाद। मौके के बारे में आपने जो शब्द प्रयोग किया है उसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि माननीय बहन जी ने जो मुझको आशीर्वाद दिया है, मैं माइनर था, सत्रह साल का था, तब से मैं इस फील्ड में प्रेरित हुआ था एक स्पीच सुन करके। फिर मैंने मन बनाया था कि मुझे ज़िंदगी भर इसी फील्ड में काम करना है। और उसको लेकर के उससे तब से लेके अभी तक जो 26 तारीख को जो माननीय बहन जी ने आशीर्वाद दिया, तब तक मेरे मन में यही बात थी कि अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं काम करूँगा। मैंने प्रदेश में, राजस्थान में भी काम करा बहन जी के आशीर्वाद मिलने के बाद। और जो माननीय बहन जी ने जो मुझ पर विश्वास जताया है उसके बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैं माननीय बहन जी के विश्वास को किसी भी चीज़, किसी भी तरीके से खारिज नहीं होने दूँगा। और 2019 में यूथ को ध्यान में रखते हुए जो माननीय बहन जी ने मुझको विशेष रूप से ये जिम्मेदारी दी है कि हमको हमारे पास 50 परसेंट यूथ होना चाहिए था, जो हो नहीं पाया था किसी वजह से, माननीय बहन जी को ऐसा आभास होता था बार बार। लेकिन माननीय बहन जी ने हो सकता है सोचा हो कि जब टॉप पे हम यूथ को रखेंगे तभी सबऑर्डिनेट्स में यूथ लोग तैयार होंगे, तो उसको ध्यान में रखते हुए माननीय बहन जी ने मुझे इधर आशीर्वाद दिया है। उसको मैं ध्यान में रखते हुए 2019 के चुनाव से पहले पहले तीन चार महीने में ही मैं मैं आपकी बार पूरे देश में यूथ को तैयार करके बहुजन समाज पार्टी के साथ जोड़ करके उसको बताऊंगा कि आपका हित भी, सभी का हित बहुजन समाज पार्टी की नेता माननीय बहन जी के नेतृत्व में ही सुरक्षित है। आपको रोज़गार चाहिए, अगर आपको जितनी भी समस्याएं हैं एजुकेशन से संबंधित, स्कॉलरशिप से संबंधित, रिजर्वेशन से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं, संविधान को ये जो लोग बार बार टच करके उसको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं ये विरोधी लोग, अगर इसको भी बचाना है तो केवल माननीय बहन जी एक ऐसे नेता हैं। और ऐसा हो भी रहा है, आपने कर्नाटक के चुनाव में देखा होगा, माननीय बहन जी को उन्होंने मंच के बीच में लिया है। मंच के बीच में लेने का मतलब होता है कि सभी लोगों ने माननीय बहन जी को अपना नेता स्वीकार कर लिया है। तो आज पूरा देश माननीय बहन जी को अपना नेता स्वीकार कर चुका है। और यूथ पर मैं फोकस करके विशेष रूप से जोड़ करके मैंने विश्वास भी दिलाया है यूथ को कि मैं 50 परसेंट आपको भागीदारी दूंगा माननीय बहन जी ने जो मुझे आशीर्वाद दिया है और मैं अब 2019 में माननीय बहन जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए अपनी पूरी आखिरी सांस तक मैं लगाऊँगा।
सर, हम जैसे देखते हैं 2014 का चुनाव देखते हैं तो जो 2014 आते आते जैसे कांग्रेस है या बीजेपी है तो बीएसपी ये देश की तीसरी बड़ी पार्टी हम लोग देखते थे उसके तौर पर, लेकिन 2014 के बाद थोड़ा सा निराशा उसमें, इस निराशा को आशा में बदलने के लिए आपका क्या प्लान है?
देखिए ये जो 2014 के बारे में जो आपने बताया है 2014 का चुनाव और 2017 का चुनाव जो हुआ है, दो 2014 का चुनाव लोकसभा का पूरे देश का और 2017 का उत्तर प्रदेश का जो चुनाव जो हुआ है, वो ईवीएम के अंदर घोटाला करने के बाद इन लोगों ने सफलता प्राप्त करी है। अगर ईवीएम को अगर हटा दिया जाए, इनके घोटाले को हटा दिया जाए और हटा दिया जाए तो बीजेपी आज की स्थिति में किसी भी स्टेट में सरकार बनाने की पोजीशन में नहीं है। लेकिन हमें इस बात की एक, एक बहुत बड़ी खुशी है जो मैं कहता रहता हूँ कि ईवीएम मशीनों में घोटाला करने का मतलब यह है कि इसका मतलब विरोधियों के पास वोट बैंक नहीं है। अगर विरोधियों के पास वोट बैंक होता तो वो ईवीएम में घोटाला नहीं करते। इसका मतलब यह है कि बाबा साहब की विचारधारा जन जन तक लोगों तक पहुँच रही है और लोग अपनी सहमति दे करके बहुजन समाज पार्टी को वोट देना चाहते हैं। तो इसलिए जो उन्होंने घोटाला किया है वो एक दिन सबके सामने उजागर भी हो चुका है। बहन जी ने कहा है अगर आप दूध के धुले हुए हो तो बैलेट पेपर पे आप चुनाव कराइए। तो निराशा उसको नहीं कह सकते, उन्होंने मनोबल हमारा तोड़ने के पर्पज़ को लेकर के इन्होंने ये काम किया है। और माननीय बहन जी की जब ये बात सारी डिस्क्लोज हो गई है, सब कुछ पता चल गया है कि माननीय बहन जी इसके विरोध में हैं। और माननीय बहन जी ने जैसा अभी आपके उत्तर प्रदेश में फूलपुर गोरखपुर को उस पर पटकनी दी है बीजेपी को, और कांग्रेस भी इस बात को समझ गई है कि हमारा भी हित केवल बहुजन समाज पार्टी के साथ मिलकर के है, जिससे जैसे मैं सुन रहा हूँ आजकल बातचीत चल रही है। तो मनोबल टूटना नहीं कह सकते, उनकी वो प्रयास था, लेकिन माननीय बहन जी ने फिर से लोगों का मनोबल उठा लिया है। माननीय बहन जी कहती हैं जब मेरा मनोबल नहीं टूटा तो आप क्यों तोड़ रहे हो अपना। माननीय बहन जी महापुरुष की जो जो डेफिनेशन होती है उस पर बिल्कुल बहन जी फिट बैठती हैं और बहन जी मनोबल नहीं टूटने दे रही हैं, हमारा मनोबल फिर से हाई हो चुका है।
सर, आपने जैसे जिक्र किया कि गड़बड़ियाँ हो रही है ईवीएम मशीन में, आ, ये गड़बड़ियाँ हो रही है, लोग देख रहे हैं, लेकिन इसके विरोध में कोई जन आंदोलन, रास्ते के ऊपर कोई आंदोलन, इस तरह का कोई पार्टी सोचती है?
हाँ, देखिए किसी भी देश की राजनीति में हम जब भी सफलता प्राप्त कर सकते हैं जब उस देश की सामाजिक व्यवस्था का हमारे पास अध्ययन हो। माननीय बहन जी को आज मालूम है कि जो वोटर हमारे पास मेन वोटर है वो अभी ऐसी स्थिति में नहीं है कि इनका सड़क पर उतर करके मजबूती से विरोध कर सके और जिससे वो सत्ताधारी पार्टियों की कुर्सी एकदम से हिल जाए। तो इसलिए माननीय बहन जी ने गोरखपुर के फूलपुर के चुनाव में आपने देखा होगा मुख्य रूप से ओबीसी समाज के लोगों को समर्थन दिया है, क्योंकि ओबीसी समाज का वे लोग मिसयूज कर रहे थे। ये सत्ताधारी कांग्रेस बीजेपी के जो लोग थे ये ओबीसी समाज का मिसयूज कर रहे थे और उसके पास बहुत बड़ी ताकत थी। उसी प्रकार से आपने देखा होगा हमने अभी बहन जी ने उधर अखिलेश जी ने, बहन जी ने उधर कैराना में समर्थन दिया है, उधर नूरपुर में उधर दिया है।
कैराना।
तो इस ये प्लानिंग है माननीय बहन जी की कि किसी भी प्रकार से अगर OBC, SC, ST, OBC, minority समाज और सभी समाज में से गरीब समाज अगर हमारी तरफ आ जाएगा तो एक दिन ऐसा आएगा, अगर ये अगर ये इन सीटों को हरा देते किसी भी तरीके से ईवीएम में घोटाला करके, तो आप देखते हमारा ये सारा समाज, ये गरीब समाज एक साथ इकट्ठा होकर के इस ईवीएम मशीन को उखाड़ के बाहर फेंक देता कमरे से कि जब हमने सारा वोट अपने इस गठबंधन को दिया है तो, तो आप कहाँ से जीत गए। तो ये बहन जी की बहुत बड़ी तैयारी है, ये एक तरह से बहन जी का एक इंटरनल तैयारी है कि हम आगे के लिए उसको कर सकें। ये बहन जी की एक सोची समझी प्लानिंग है, ये आप समझ सकते हैं, जिसको मैं डिस्क्लोज भी नहीं कर सकता यहाँ पे सारी बातों को आप समझ सकते हैं। ये बहन जी की बहुत अच्छी तैयारी है। एक दिन ये समाज खुद इस ईवीएम मशीन को उखाड़ कर फेंकेगा, या तो आप फेयर चुनाव कराइए या हम उखाड़ कर फेंक देंगे इसको।
सर, जैसे कि हमने फूलपुर नूरपुर देखा, कैराना भी देखा, तीन बड़े देखे, कर्नाटक में भी हमने अलायंस का जो प्रभाव हमारा रहा है वो देखा है। आ, क्या इस बात को हम आ, समझा पाएंगे कि 2014 में जो मोदी वेव थी उस वेव वेव को ख़त्म करने के लिए मायावती जी सशक्त रूप से फिर से खड़ी हो रही है?
देखिए, हाँ, ये तो बात हम जायज़ है आपकी कि उस समय वो वो वेव वेव कुछ नहीं थी, वो तो सब ईवीएम का मामला था, जैसे बहन जी ने बताया भी था। तो लेकिन आज की डेट में ये सब पूरे देश के नेता सब समझ चुके हैं, क्योंकि जो राहुल गांधी जी जो हैं, जो कांग्रेस के इस समय अध्यक्ष हैं, हाँ, वो मैं तो बार बार कहता रहता हूँ समय समय पर कि कोई बच्चा या माँ पे जाता है या बाप पे जाता है, तो वो माँ पे चले गए अपने पे, तो माँ पे, अब माँ उनकी इटली की है, तो उनको देश में वो सफलता प्राप्त नहीं कर सकते भारत के अंदर, क्योंकि मैंने पहले कहा, बाबा साहब ने भी कहा, जिस देश की राजनीति आपको करनी है उस देश की सामाजिक व्यवस्था पे आपका अध्ययन होना चाहिए। अब वो माँ पे चले गए, वो खून उनका उनमें चला गया, तो वो भारत में सफलता प्राप्त नहीं कर सकते कभी भी। तो इसलिए देखा जाए तो केवल पूरे देश में जाना पहचाना चेहरा केवल बहन मायावती है। मोदी जी को कोई, बीजेपी को कोई वोट देना चाहता नहीं है, तो अकेला विकल्प बचा हुआ है केवल बहन मायावती। इसीलिए सारे नेता आज बहन जी को अपना, चाहे वो शरद यादव जी हों, चाहे मुलायम सिंह यादव जी हों, चाहे अखिलेश यादव जी हों, चाहे तेजस्वी यादव हों, चाहे उधर से हमारे चौटाला जी हों हरियाणा से, चाहे ममता बनर्जी हों, चाहे कोई अजीत चौधरी हों, चाहे आपके एच डी देवगौड़ा हों, कहीं आप देख लीजिए सारे के सारे नेता आज ये कह रहे हैं कि भारत को अगर कोई बचा सकता है तो भारत की मजबूरी है और बहन कुमारी मायावती जरूरी है।
एक आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगा कि आने वाले काल में 2019 के परिप्रेक्ष्य में पूरे भारत के अंदर में संगठन मजबूत हो, इसलिए क्या स्ट्रेटजी रहेगी आपकी?
देखिए, ये सारी की सारी प्लानिंग माननीय बहन जी हमको देंगे। अभी माननीय बहन जी ने मुझे एक राउंड मारने के लिए भेजा है कि जाकर के आप देख के आइए, क्योंकि एक्चुअल रिपोर्टिंग अभी तक जो प्रभारी के ऊपर डिपेंड करता था, बहन जी का कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं था, तो बहन जी ने ये नया पद क्रिएट किया है। एक तरह से राष्ट्रीय प्रभारी कह सकते हैं उसको, इंग्लिश में बहन जी ने वर्ड यूज़ किया है कि नेशनल कोऑर्डिनेटर। तो हम रिप्रेजेंटेटिव के रूप में आए हैं, हम एक्चुअल रिपोर्ट देंगे, उसके बाद बहन जी अपनी प्लानिंग हमको देंगी, स्ट्रेटजी हमको देंगी, फिर उसको हम इम्प्लीमेंट इम्प्लीसिट करेंगे, हम इम्प्लीमेंट करेंगे। और उसके बाद हम संगठन में जो माननीय बहन जी ने ये भी कहा है कि आपको केवल मुझको कमी आकर के नहीं बतानी, बल्कि कमियों को दूर भी करना है और आपको ध्यान देना है जो एरिया कमज़ोर है उस पर आपको खुद कैडर कैंप लगा करके हाँ आपको उसको मजबूत करना है। और मुझको उम्मीद है अपने ऊपर, मैंने राजस्थान में करके देखा है, बहुत विश्वास मेरे अंदर आया है। तो मैं वास्तव में यूथ को तैयार करके बहुजन समाज पार्टी के साथ जोड़ करके, संगठन के साथ जोड़ करके उनको मजबूत करूँगा और 2019 की तैयारी में उनको, उनका मनोबल बढ़ा करके बीएसपी के लिए तैयार करूँगा।
सर, राष्ट्रीय युवा उपाध्यक्ष के नाते महाराष्ट्र के युवाओं को आप क्या संदेश देंगे?
मैं तो यही कहना चाहूँगा कि युवा चाहे कहीं के भी हों, चाहे महाराष्ट्र के हों, चाहे अन्य स्टेट के हों, कि युवा साथियों, आज भारत के अंदर 96 परसेंट नौजवान बेरोजगार घूम रहा है। आज सभी के माँ बाप ये सोचते हैं कि हम अपने बच्चे को पढ़ाएं या ना पढ़ाएं, क्योंकि नौकरी मिलने की कोई दिक्कत नहीं है। आपने देखा होगा भारत के अंदर हाँ पीएचडी होल्डर भी फोर्थ क्लास की नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं। इससे बड़ी हमारे देश के लिए बेइज्जती की कोई बात नहीं है। ये इन्हीं सत्ताधारी पार्टियों की देन है। अगर आपको रोज़गार चाहिए, एजुकेशन चाहिए, ये लोग बहुत कम एजुकेशन पे सबको प्राइवेट करते जा रहे हैं। ये लोग प्राइवेट करने का मतलब ये है कि हमसे काम तो लेंगे ये नौजवानों से पचास हज़ार का, पहली बात तो नौकरी नहीं मिलेंगी, मिलेंगी तो प्राइवेट के बाद में मिलेंगी, ठेकेदारी के बाद मिलेंगी। उसके बाद में ये लोग काम लेंगे हमसे पचास हज़ार का, तनख्वाह देंगे हमको सात हज़ार आठ हज़ार। महंगाई को ये लोग बढ़ाते जा रहे हैं, हमारी आमदनी घटाते जा रहे हैं। तो अगर आपको इस देश में अगर आपको बचना है, एजुकेशन को आपको ठीक से एजुकेशन के बारे में आपको सोचना है, रोज़गार के बारे में सोचना है। बहन जी ने उत्तर प्रदेश में प्रूफ करके दिखाया, हमने काफ़ी बड़ी मात्रा में लोगों को रोज़गार दिया। बहन जी तो ये कहती है कि इनको कुछ देने की जरूरत नहीं है, ना लैपटॉप देने की जरूरत है, ना स्मार्टफोन देने की जरूरत है, ना तीन रुपये किलो चीनी, ना दो रुपये किलो चावल। इनको आप एजुकेशन दो, इनको रोज़गार दो, फिर ये दो रुपये किलो वाले नहीं दो सौ रुपये किलो वाले चावल खाएंगे। इन उन लोगों को भिखारी बनाना बंद करो। तो मैं तो उन सबसे ये कहना चाहता हूँ कि अपने अपने भविष्य को आप अगर चिंतित हैं तो केवल एक आपने जब दोनों डॉक्टर को देख लिया, मैं कहता रहता हूँ कभी कभी अपने स्पीच में, अगर आपका बच्चा बीमार हो जाता है तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, और आपका बच्चा अगर बच्चे को डॉक्टर ठीक नहीं कर पाता है तो आप दूसरे डॉक्टर के पास जाते हैं। लेकिन जब आप दूसरे डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर बच्चे को वो भी ठीक नहीं कर पाता है तो क्या आप पहले वाले के पास दोबारा जाते हो? आप किसी तीसरे की तलाश करते हो। जब आपने कांग्रेस को भी देख लिया, बीजेपी को भी देख लिया, तो आपको किसी तीसरे की तलाश करनी चाहिए। तो ऐसी स्थिति में मेरा सभी युवाओं से निवेदन है, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप एक मौका जरूर सभी जाति धर्म बिरादरी के लोग एक बार बहुजन समाज पार्टी को दें और आपको फिर आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो एक मौका आप बहुजन समाज पार्टी को दे। हमारे साथ डॉक्टर जयप्रकाश सिंह, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बहुजन समाज पार्टी के बातचीत कर रहे थे। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV.
बहुजनों की बुलंद आवाज, AWAAZ INDIA TV. देखिए अपने मोबाइल पर कहीं भी कभी भी।
आज ही आपके एंड्रॉइड मोबाइल के प्ले स्टोर से AWAAZ INDIA TV का ऐप डाउनलोड करें और देखिए AWAAZ INDIA TV के लाइव प्रोग्राम आपके मोबाइल पर।
AWAAZ INDIA TV देखें यूट्यूब पर भी।
आप हमारे YouTube पेज youtube.com/AWAZINDIATV पर जाकर हमारे पेज को सब्सक्राइब करें
साथ ही घंटी की बटन दबाएं।
ताकि हमारे नए वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच जाएं।
देखते रहे AWAAZ INDIA TV, बहुजनों की बुलंद आवाज।